हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त CA Anuj Kumar Mishra, investment and financial planner. आजकल हम यह कॉन्सेप्ट हर जगह सुन रहे हैं, Financial Freedom. तो एक्चुअल में Financial Freedom है क्या? काफ़ी लोग समझते हैं Financial Freedom का मतलब है कि हम एक मोटा जो रकम है उसको शेयर मार्केट में लगा देंगे, उसके बाद में वहाँ से हमें काफ़ी अच्छी इनकम जनरेट होगी और हम फाइनेंशियली फ्री हो जाएंगे। बट ये रॉन्ग वे है। अगर आप राइट वे में अगर Financial Freedom चाहते हैं तो आपको 5 Step Modal जो है वह फॉलो करना पड़ेगा। उस 5 Step Modal के थ्रू आप फाइनेंशियली फ्री हो सकते हो। एक्चुअल में Financial Freedom का मतलब क्या होता है? Financial Freedom का मीन जो निकलता है कि हमारी जो रिस्क है उस रिस्क को हम मिटिगेट कर सकें। तो वह कौन-कौन सी रिस्क होती है जिनको हमें मिटिगेट करना चाहिए ताकि हम फाइनेंशियली फ्री हो सके। तो सबसे जो बड़ी रिस्क होती है वह होती है हमारी लाइफ की। तो इसलिए हमें लाइफ इंश्योरेंस लेना चाहिए। लाइफ इंश्योरेंस मीन्स हम कोई अच्छा सा टर्म इंश्योरेंस ले सकते हैं, एल आई सी ले सकते हैं, जिससे कि हम हमारी जो लाइफ का जो रिस्क है उसको मिटिगेट कर सकें। सेकेंड जो रिस्क रहता है वह रिस्क रहता है हमारी हेल्थ से रिलेटेड, इसलिए हमें एक अच्छा सा हेल्थ इंश्योरेंस भी लेना चाहिए। अब आपके माइंड में डाउट आ रहा होगा कि टर्म इंश्योरेंस तथा हेल्थ इंश्योरेंस में क्या डिफरेंस होता है। टर्म इंश्योरेंस एक तरह का इंश्योरेंस है जिसमें कि premature death means early age में डेथ होने पर आप पे जो डिपेंडेंट फैमिली मेम्बर हैं उनको थोड़ा फाइनेंशियली सपोर्ट मिल सके, तो यह होता है टर्म इंश्योरेंस में। हेल्थ इंश्योरेंस में ऐसा रिस्क कवर होता है कि आप बीमार हो जाते हो या आप मेडिकल ट्रीटमेंट लेते हो तो उस पर जो भी खर्चा होता है वह आपको रिम्बर्स किया जाता है हेल्थ इंश्योरेंस में। थर्ड जो रिस्क रहता है वह रहता है जॉब जाने का रिस्क। अगर हमारी जॉब चली जाए तो उस कंडीशन में भी हमें काफ़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, तो उसके लिए हमें इमरजेंसी फंड क्रिएट करके रखना चाहिए। अब इमरजेंसी फंड होता क्या है? इमरजेंसी फंड में हमें जो हमारा मंथली जो एक्सपेंसेस होते हैं उसका हमें 6 टाइम मीन्स 6 मंथ जितना जो एक्सपेंडिचर है उतना हमें फंड बना के रखना चाहिए। लेट्स टेक ए एग्जांपल, अगर हमारा मंथली एक्सपेंसेस अगर 10,000 रुपीज़ रहते हैं तो हमें जो 6 मंथ में एक्सपेंसेस होते हैं मीन्स 60,000 रुपीज़ का इमरजेंसी फंड बना के रखना चाहिए। अब यह इमरजेंसी फंड आप चाहे तो कैश में रख सकते हो, आप चाहे तो सेविंग अकाउंट में रख सकते हो, अगर आप चाहो तो इसकी एफडी करवा सकते हो, अगर आप चाहो तो इसको, अ, लिक्विडिटी म्यूचुअल फंड में आप इस पैसे को रख सकते हो। तो इन सब में रखने के बाद आप जो है इमरजेंसी फंड क्रिएट कर सकते हो तथा इस रिस्क को भी मिटिगेट कर सकते हो। इसके बाद में आता है फोर्थ रिस्क। फोर्थ रिस्क किसका रहता है? इन्फ्लेशन का risk. What is the mean of inflation? Inflation का मतलब होता है महंगाई।
आज जो चीज़ दस रुपये की है, मे बी आज से पाँच साल बाद में वो चीज़ पंद्रह रुपये की मार्केट में मिलेगी। तो इसको जो बोलते हैं उसको बोलते हैं इन्फ्लेशन। तो इन्फ्लेशन को अगर हमें मिटिगेट करना है, अगर हमें इस रिस्क को मिटिगेट करना है, तो हमें क्या चाहिए, उस इन्फ्लेशन की जो रेट है उससे ज़्यादा हमें रिटर्न अर्न करना होगा ताकि हम इस रिस्क को मिटिगेट कर सकें। अगर इन्फ्लेशन की रेट फाइव परसेंट है तो हमें एक ऐसा सोर्स ढूंढना पड़ेगा जिससे कि हम फाइव परसेंट से ज़्यादा जो है वह रिटर्न अर्न कर सकें, ताकि इस रिस्क को कम किया जा सके। इस रिटर्न को अर्न करने के काफ़ी वे होते हैं। हम शेयर मार्केट में पैसा लगा सकते हैं, म्यूचुअल फंड में लगा सकते हैं, या फिर हम एफडी करवा सकते हैं। तो ये काफ़ी वे होते हैं। तो हमें सबसे पहले हमें इस चीज़ को कंसिडर करना है कि जहाँ भी हम मनी लगाएं, अगर जहाँ भी हम अगर हमारा इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उससे जो हमें रिटर्न जनरेट होगा वह इस इन्फ्लेशन से ज़्यादा होना चाहिए। अगर इन्फ्लेशन फाइव परसेंट है तो हमारा जो रिटर्न है वह सेवन परसेंट, टेन परसेंट जो भी हो उससे ज़्यादा होना चाहिए। वो सेविंग है उसका थोड़ा थोड़ा अमाउंट है शेयर मार्केट में लगाना चाहिए। अगर हम रिटर्न इनकम जनरेट करना चाहते हैं तो हमें हमारा फोकस जो है ज़्यादा से ज़्यादा सेविंग पे देना चाहिए तथा हमारे जो अननेसेसरी एक्सपेंडिचर रहते हैं उन एक्सपेंडिचर को हमें कम करना चाहिए और सेविंग बनाने पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए। उस सेविंग अमाउंट को हमें किसी भी कंपनी के शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। किसी भी कंपनी के शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले उस कंपनी का रिसर्च करना चाहिए कि वह कंपनी हमें फ्यूचर में अच्छा रिटर्न दे पाएगी या नहीं दे पाएगी। इसके लिए आपको थोड़ी फाइनेंशियल नॉलेज भी होनी चाहिए, थोड़े जो फाइनेंस के कॉन्सेप्ट रहते हैं उसकी आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए ताकि आप इजीली उस कंपनी को अंडरस्टैंड कर सको, रिसर्च कर सको तथा यह पता लगा सको कि उसमें हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो इसके लिए मैं फ्यूचर में Financial Freedom के नाम से काफ़ी वीडियो बनाऊंगा जो कि फाइनेंशियल कॉन्सेप्ट पे होगी, जिससे कि आप आसानी से फाइनेंशियली जो भी कॉन्सेप्ट रहते हैं उनको समझ सके तथा अपना जो डिसीजन है इन्वेस्टमेंट करने का आप खुद ले सकें। शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने के अलावा आपको अपना थोड़ा पैसा जो है वह गोल्ड में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्योंकि शेयर मार्केट काफ़ी अनसर्टेन रहता है। तो उस कंडीशन में अगर हम हमारी रिस्क को अगर मिटिगेट करना चाहते हैं तो हमारा थोड़ा जो सेविंग का अमाउंट है हमें गोल्ड में भी इन्वेस्ट करना चाहिए। इसके अलावा अगर हम अगर लंबे अगर अवधि की बात करें तो उसके बाद में हम रियल इस्टेट में भी अपना थोड़ा अमाउंट जो है वह उसमें भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। हमारा फिफ्थ एंड जो लास्ट स्टेप है वह सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारे पास जो भी कुछ है, हमें जो भी कुछ भगवान से मिला है, हमें उसके लिए कृतज्ञ रहना चाहिए। हमेशा गॉड को thank बोलना चाहिए कि हमें आपने इतना कुछ दिया है। और हमारे जो पेरेंट्स हैं हमें हमेशा उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। अगर किसी भी पर्सन ने अगर आपकी थोड़ी सी भी हेल्प की है तो हमेशा उसका एहसानमंद रहना चाहिए तथा हमेशा उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए।
इसके अलावा हमारे पास जो भी कुछ है, हमारे पास मनी है, नॉलेज है, हमेशा सोसाइटी में थोड़ा थोड़ा कंट्रीब्यूट करना चाहिए ताकि और जो हमारे सोसाइटी में जो लोग हैं वह भी उससे बेनिफिट ले सकें। तो इन पांच स्टेप के मॉडल को अगर आप अपनाते हैं तो हम रियल वे के अंदर Financial Freedom गेन कर पाएंगे। तो इसी तरीके से इन्वेस्टमेंट तथा फाइनेंशियल प्लानिंग से रिलेटेड वीडियो के लिए आप हमसे जुड़े रहिए तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तथा अपने फ्रेंड से शेयर कीजिए। Thank you.